Fastrack की Smart Watch को बिना रीसेट किए अगर दूसरे फ़ोन के साथ कनेक्ट करना है तो क्या ये पॉसिबल है या नहीं, तो हम इस वीडियो में यही कॉन्फ़िगरेशन करके देखेंगे। आपके सामने मैंने Fastrack Reflex Vox की कॉन्फ़िगरेशन पॉइंट निकाला है। यहाँ से मैं इसकी डेटा को क्लियर करने जा रहा हूँ। डेटा क्लियर करने के बाद वॉच इस Device से अनपेयर्ड हो चुकी है और आपके सामने वॉच बिल्कुल रनिंग कंडीशन में है। अब मैं इस मोबाइल की एप्लीकेशन को दोबारा से कॉन्फ़िगर करूँगा। यहाँ से अलाउ कर देते हैं और अभी लॉगिन करेंगे। लॉगिन के साथ ओटीपी डालूँगा फ़ोन नंबर के साथ और बाद में इसको दोबारा से कनेक्ट करके देखेंगे कि रियली में ये कनेक्ट हो पा रहा है या नहीं। तो ये अभी हम ऐड Device पे क्लिक कर देते हैं। ऐड Device पे क्लिक करते ही सर्चिंग मोड में चला गया और अभी आपके सामने Fastrack रिफ्लेक्स का जो मैक एड्रेस है वो डिस्प्ले होने लग पड़ा है इसी वॉच का। मैं यहाँ से पेयरिंग के लिए कर देता हूँ। पेयरिंग पे क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पे ओटीपी एक कोड आएगा वॉच के ऊपर, वो कोड हमें, तो ये आपके सामने है। पेयरिंग फेल हो चुका है, वॉच पेयर नहीं हुई। उसका कारण है कि आपकी वॉच रीसेट नहीं हुई है। तो आपके सामने ट्रबल शूटिंग स्टेप है, या तो ब्लूटूथ को आप दोबारा से कनेक्ट कीजिए, आइदर फैक्ट्री सेटिंग में इस वॉच को कन्वर्ट कीजिए। तो मैं भी वॉच को रीसेट कर देता हूँ। वॉच रीसेट करने के बाद दोबारा ट्राई करके देखते हैं कि वॉच कनेक्ट होती है इस मोबाइल के साथ या नहीं। रीसेट करने के लिए अपर स्लाइड कीजिए, सेटिंग में जाइए। सेटिंग में आपको रीसेट का टैब दिखेगा। रीसेट के टैब पे क्लिक करेंगे, this will erase all data यहाँ पे टिक कर दीजिए और वॉच आपकी रीसेट मोड में चलेगी। अब रीसेट होने के बाद कंपनी फैक्ट्री सेटिंग में कन्वर्ट हो जाएगी और आपको जो स्टार्टिंग में स्कैन टू पेयर्स का टैब आता है वो डिस्प्ले होगा। तो ये देखिए आपके सामने मैसेज आ गया है पिन कोड डालने के लिए। पिन कोड आपकी वॉच पे आ गया है। वॉच पे जो पिन कोड आया उसे आप एंटर कर दीजिए। वो एंटर करने के बाद देखते हैं अब ये पेयर्ड होती है या नहीं होती। फाइनलाइज हो जाएगा कि वॉच को रीसेट करना है ज़रूरी होता है अगर आपने एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल के साथ इसे कनेक्ट करना है तो। तो ये देखिए पेयर्ड सक्सेसफुली हो गया। और जो मेरा ऑलरेडी वॉलपेपर था पहले वॉच, जो मतलब इस मोबाइल में मैंने वॉलपेपर सेट किया हुआ है, वो वॉच वॉलपेपर इस पे Device पे डिस्प्ले होना शुरू हो गया। अब हम एक और ट्राई करते हैं। इस प्रोसेस में मैं Device को रिमूव कर दूंगा एप्लीकेशन में से। तो मैं एप्लीकेशन मोड में से यहाँ से Device को डिलीट करने जा रहा हूँ। Device डिलीट करने के बाद देखते हैं क्या बनता है। तो ये रहा Device डिलीटिंग प्रोसेस।
यहाँ से आप डिलीट कर दीजिए। डिलीट करते ही देखते हैं, ये देखिए डिलीट करते ही कंपनी फैक्ट्री सेटिंग्स में कन्वर्ट हो गया, यानी आपकी वॉच रीसेट हो गई है और आपके सामने स्कैन टू पेयर पे आ रहा है। तो ये भी एक बड़ा सिंपल प्रोसीजर है। अगर आपने दूसरे मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है तो रीसेट मारने की ज़रूरत नहीं है। आप उस मोबाइल से Device को रिमूव कर दीजिए। Device को रिमूव करते ही स्कैन टू पेयर में शिफ्ट हो जाएगा। स्कैन टू पेयर पे शिफ्ट होने के बाद आप इसे किसी दूसरी Device के साथ ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं एक बार इसे दोबारा से कनेक्ट करके देख लेता हूँ क्या कनेक्ट होती है या नहीं, या फिर एरर दे रही है। तो ये देखिए कोड जनरेट हो गया, कोड आपके सामने पिन कोड आ गया। मैं पिन कोड को एंटर कर रहा हूँ और एंटर करते ही फिनिश करके देख लेते हैं। Let's see what happen. तो ये रहा, तो ये देखिए पेयर्ड सक्सेसफुली हो गया और वॉच पे आपको टाइम डिस्प्ले होना शुरू हो गया है। तो ये एक इजी प्रोसेस है अगर आपने किसी दूसरी Device के साथ कनेक्ट करना है। Thank you very much.